कि जब रिष्टे में सांस नहीं है, फिर कैसे इस पंदन होगा, बेर तभी तो पुश्पित होगी, जब कोई आलम बन होगा कि जब रिष्टे में सांस नहीं है, फिर कैसे इस पंदन होगा, बेर तभी तो पुश्पित होगी, जब दोई आलम बन होगा कि जो अलबोत किया है मैंने, उसको तो सीकारंगी में, जो इस पश्च नजर आया है, उसको क्यों भ्रमारंगी में, जब सब आदल छटे होए हैं क्यों मूंदों का नर्तन होगा, बेर तभी तो पुश्पित होगी, जब कोई आलम बन होगा, जब रिष्टे में सांस नहीं है, फिर कैसे इस पंदन होगा कि अब जब कोई चाह नहीं है, तो आफिर क्यों राहत को में, जब निरने की छाह तले हो, यो विचलन की दूप चको में, इनी खुननी के रना से मेरे घर में आले पड़ होगा, बेर रिष्पित होगी, जब कोई आलम बन होगा, बेर तभी तो पुश्पित होगी, जब कोई आलम बन होगा, और किस सकत की? सबसे ज़ादा ज़रूरत होती है किसी रिष्पित को, जब वही तरोईट हो जाए, तब क्या होता है? कि प्रेम बहुत बारीक भाव है, प्रेम नहीं सूलतत है, प्रेम अकत को है सुन लेना, प्रेम विरल है, प्रेम सत है, जो अनभूत सता करना था, उसका भी आहन होगा, ये तभी तो खुश्पित होगी, जब कोई आलंबन होगा, जब रिष्टे में सास नहीं है, फिर कैसे इस पंदन होगा? और किसी अगर अनुरागी हो सकती है, तो विरागी भी हो सकती है, तब पढ़ना चाहती हूँ, फागत है, कि आस बांदने बाट जोहने का अप कोई अर्थ नहीं है, मुझ में अप पीरा सहने का, चुटकी फरसा मर्थ नहीं है, मेरे इस साशई मनन का, मुझ से ही अधिनन्दन होगा, देल तभी तो कुश्पित होगी, जब कोई अर्थ नहीं होगा, जा जा, मेरे अप रोकिरदार नहीं हो, जो तुम कोजी बर्दुल राए, मुझ में अप जीन सुप्रहता का, मुझ में अप जीन सुप्रहता में, तनिक नहीं परवरतन होगा, देल तभी तो कुश्पित होगी, जब कोई अर्थ नहीं होगा, देल तभी तो कुश्पित होगी, जब कोई अर्थ नहीं होगा, जब रिष्पे में अस नहीं है, तनिक ऐसे इस सुप्रहता का,